सो ये है बजाज की Platina 110 H-GEAR और इस वीडियो के अंदर अपन थोड़ा सा Walkaround करने वाले हैं। इसके अंदर आपको बाहर बाहर से क्या क्या चीज़ें मिल जाती है। चलाने लायक बेशक एक अच्छी बाइक है, लेकिन अगर आप इसको पहली नज़र में देखते हैं तो क्या क्या आपको इसके अंदर फीचर्स मिल जाते हैं, इस वीडियो में हम उसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर स्टार्टिंग से बात करें तो आपको प्रॉपर ग्लोस ब्लैक फिनिश के अंदर वाइज़र मिल जाता है। वाइज़र के नीचे इंटीग्रेटेड आपको DRL मिल जाता है। ये DRL काफ़ी सारी बजाज की बाइक्स के अंदर अभी भी आ रहा है। और नीचे देखें तो यहाँ पे प्रॉपर एक हेडलाइट मिल जाती है। हेडलाइट की असेंबली है वो प्रॉपर DRL वाला जो असेंबली है उसके अंदर इंटीग्रेटेड ही मैं इसको बोलूँगा। हेडलाइट का थ्रो है वो काफ़ी अच्छा है अगर आप रात में देखें। और नीचे आपको नंबर प्लेट लगाने के लिए सॉकेट मिल जाता है। इस तरफ सबसे पहले नज़र जाती है सस्पेंशन के ऊपर। सस्पेंशन यहाँ पे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। सस्पेंशन के ट्रेवल की बात करूँ तो 135 mm का यहाँ प्रॉपर ट्रेवल मिल जाता है। सस्पेंशन के नीचे आपको कंफर्ट टेक की बेजिंग के साथ में एंटी स्क्रिड ब्रेकिंग की बेजिंग मिल जाती है। यहाँ पे 240 mm का ये जो डिस्क है वो मिल जाता है, जिस वजह से थोड़ी ब्रेकिंग है वो ज़रूर इम्प्रूव होती नज़र आती है। और अगर अलॉय व्हील्स की बात करें तो 5 स्पोक अलॉय व्हील्स मिलता है, 17 इंचेस के ये अलॉयज़ है। और सेक्शन की बात करूँ तो 80/100 का ये सेक्शन मिल जाता है, जो कि इस बाइक के हिसाब से काफ़ी ठीक है। बट अगर आप पीछे वाले टायर की बात करें, वो अगर थोड़ा सा अगर इसका सेक्शन थोड़ा बड़ा हो जाता तो वो एक अच्छी बात हो सकती थी। तो ये सब था फ्रंट के अंदर। और हाँ, ये मैं बताना भूल गया, इस सेगमेंट में बेस्ट लुकिंग यहाँ पे इंडिकेटर आपको मिल जाते हैं, थोड़े फंकी काइंड ऑफ इंडिकेटर मिलते हैं। और आगे यहाँ पे बात करूँ तो इस सेगमेंट में कम्यूटर बाइक के सेगमेंट के अंदर आपको कहीं पर भी ये जो नकल गार्ड है वो आपको कहीं नहीं मिलते हैं। इस पर्टिकुलर बाइक के अंदर आपको प्रॉपर अच्छे से नकल गार्ड मिल जाते हैं। तो अब अगर मैं स्पीडोमीटर की बात करूँ, हैंडल बार की बात करूँ, तो हैंडल बार अगर होल्ड करने में देखें तो एक ठीक है, बट एक शिकायत मेरे को हमेशा से Platina में लगी है, वो ये कि अगर आप हैंडल बार को यहाँ से पकड़ लेते हो तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा जगह नहीं बचती है। अगर ये थोड़ा सा इतना सा और एक्सटेंडेड होता तो थोड़ा ग्रिपिंग के मामले में आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आ सकता था कि ठीक है यार इधर भी थोड़ी जगह बची है। तो ये थोड़ा सा एक ड्रॉबैक मुझको अभी तक लगता है। और यहाँ पे बात करूँ तो फुल आपको स्वाइप अप यहाँ पे होता है और सेमी डिजिटल स्पीडोमीटर यहाँ पे आपको मिल जाता है। उसके अंदर आपको क्या क्या चीज़ें मिलती है, बेशक इसके अंदर आपको फ्यूल गेज मिल जाता है, टाइम मिल जाता है और गियर शिफ्ट इंडिकेटर के साथ साथ में ट्रिप मीटर भी मिल जाता है। अब ये सेगमेंट फर्स्ट क्या क्या चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। गियर शिफ्ट इंडिकेटर इस सेगमेंट के बाइक के अंदर कोई भी ऑफर नहीं करता है। bajaj platina अभी तक ऑफर कर रही है, हालांकि अभी ये 110 H gear है। इसके अलावा जो इसका ऊपर का भी सेगमेंट नया आया है ABS, उसके अंदर ये सेमी डिजिटल स्पीडोमीटर हटा दिया गया है। तो ये अगर आपको सेमी डिजिटल स्पीडोमीटर चाहिए तब आपको यही बाइक लेना मैं सजेस्ट करूँगा, क्योंकि ऊपर की बाइक्स में सेमी डिजिटल स्पीडोमीटर अब हटा दिया है, केवल एनालॉग आता है। उसके यहाँ पे केवल आपको फ्यूल गेज मिलता है, उसके अलावा कोई भी डिजिटल की स्क्रीन है वो मिसिंग वहाँ पे मिल जाती है। और इस तरफ की बात करूँ तो ये प्रॉपर क्लच है और क्लच का ट्रेवल भी काफ़ी ठीक ठाक है। यहाँ पे पास का स्विच मिल जाता है और High beam, low beam के बटन, इंडिकेटर का बटन और ऑब्वियसली एक स्विच है हॉर्न के लिए। और इस तरफ बात करूँ तो यहाँ पे प्रॉपर लाइट का स्विच मिल जाता है, उसके साथ में सेल्फ स्टार्ट का स्विच यहाँ पे है। और फ्लूइड भरने के लिए आगे की डिस्क के लिए यहाँ पे आपको असेंबली मिल जाती है। तो अब टैंक की बात करें तो ये 11 लीटर का फ्यूल टैंक यहाँ पे मिल जाता है। फ्यूल टैंक के ऊपर ये अभी पर्टिकुलर रेड कलर है, उसके अंदर आपको सिल्वर कलर की थोड़ी सी ग्राफिक्स मिल जाती है, गोल्डन कलर की 3D Platina की बेजिंग मिल जाती है जो कि एक अच्छा लुक इसको दे रही है। और बाकी टैंक के बारे में एक शिकायत मैं बताऊं तो ये है कि अगर टैंक इस बाइक का थोड़ा सा बड़ा होता तो ये बाइक थोड़ी सी गुड लुकिंग हो सकती थी। अभी ये बाइक थोड़ी पतली लगती है और क्योंकि इस बाइक के अंदर मेन अट्रैक्टिव जो बड़ी चीज़ दिखती है वो ऑब्वियसली टैंक है। अब टैंक ही पतला है तो पूरा बाइक ही थोड़ा सा गुड लुकिंग उसको आप नहीं बोल सकते हो। तो अगर बाइक का टैंक थोड़ा बड़ा होता तो ये लुक्स के मामले में थोड़ा एक अच्छा पॉइंट हो सकता था। तो अब बात करते हैं इंजन की। इंजन यहाँ पे आपको 4 स्ट्रोक DTSI engine मिल जाता है। इसके अंदर आपको 5 गियर मिलते हैं। पांचवा गियर है उसको H gear Bajaj बोलता है, हाईवे गियर उसको बोला जाता है। और इंजन की असेंबली है और यहाँ पे इंजन के साथ में आपको इलेक्ट्रॉनिक कार्बोरेटर मिल जाता है। फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी यहाँ पे नहीं मिलती है, बट उसका थोड़ा सा खर्चा बचाने के लिए बजाज ने यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कार्बोरेटर का ऑप्शन दिया है। और यहाँ पे देखें तो आपको क्रैश गार्ड है वो थोड़े अच्छे से नहीं मिलते, हालांकि जो सिटी 110 है उसके अंदर अच्छी क्वालिटी का क्रैश गार्ड आपको मिल जाते हैं। और यहाँ देखो तो ब्रेक का लीवर है, ब्रेक के लीवर पे अच्छी खासी एक रबर राइज्ड ट्रीटमेंट यहाँ पे आपको दिख जाता है। और इंजन की बात हुई, इंजन के बाद में यहाँ देखें तो चेसी है, इसका थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। पहले क्या होता था कि बाइक अगर आप प्लेटिना 80 to 90 ले जाते थे तो काफ़ी बम्बल करती थी, इधर उधर बाइक भागती थी, बट थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया चेसी को, इस कारण इसकी स्टेबिलिटी जो है हाई स्पीड में वो ज़रूर थोड़ी सी एनहांस हो गई है। अब बात करते हैं सस्पेंशन की, तो यहाँ पे SOS Nitrox suspension दिए गए हैं। नाइट्रोक्स का यहाँ पे कैनिस्टर आपको मिल जाता है। SOS के लिए बजाज बोलता है कि ये स्प्रिंग ऑन स्प्रिंग यहाँ पे सस्पेंशन आपको मिल जाते हैं, जो कि कंफर्ट बढ़ाने में सबसे ज़्यादा हेल्प करते हैं, क्योंकि ये बाइक कंफर्ट के लिए जानी जाती है तो सस्पेंशन का अच्छा होना एक लाजमी बात हो जाती है। इधर देखें तो आपको H gear 110 की बेजिंग थोड़ी सी स्टिकर आपको मिल जाता है। और ये सेक्शन है वो ज़रूर थोड़ा सा आपको लंबा लगता है, खींचा हुआ लगता है, क्योंकि यहाँ पे आपको लंबी सीट मिल जाती है। तो लंबी सीट का प्लेटफॉर्म क्या है, यही है लंबी सीट का प्लेटफॉर्म। और यहाँ पे आपको साइलेंसर के ऊपर क्रोम का थोड़ा सा कवर मिल जाता है। और यहाँ पे फुट रेस्ट, फुट पैक्स है वो काफ़ी चौड़े मिलते हैं, जो सेगमेंट के अंदर काफ़ी कम बाइक्स के अंदर आता है। अब बात करते हैं सीट की, क्योंकि ये बाइक एक कंफर्ट ओरिएंटेड बाइक है जिसके अंदर आपको अच्छे सस्पेंशन मिल जाते हैं, नाइट्रोक्स सस्पेंशन मिल जाते हैं। उसके साथ में आपकी सीट जो है वो भी आपका कंफर्ट लेवल बढ़ाने में काफ़ी मदद करती है। सीट की बात करें तो सिंगल पीस सीट आपको मिलती है, डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है। और पीछे आप यहाँ पे देखें तो कंफर्ट टेक की ब्रांडिंग आपको मिल जाती है, जो कि आपको रिमाइंड कराती है कि आप एक अच्छी कुशनिंग, अच्छी सस्पेंशन वाली बाइक के ऊपर आप राइड कर रहे हो। सो सीट वाइज आपको कोई भी यहाँ पे परेशानी नहीं मिलती है। और सीट के पीछे आपको प्रॉपर हैंडल मिल जाता है, ग्रेब रेल पकड़ने के लिए मिल जाती है, क्वालिटी भी काफ़ी डिसेंट है। तो ये बात होगी सीट की। अभी तक कोई भी अगर आप लॉन्ग राइड पे भी जाते हैं तो ये सीट और सस्पेंशन एक अच्छा कॉम्बो बना देता है कंफर्ट के मामले में। अब अगर रियर सेक्शन की बात करें तो वो थोड़ा सा सिंपलिस्टिक जितना रख सकते थे बजाज वाले उतना उन्होंने रखा है। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे टेल लाइट की। टेल लाइट हेलोजन आपको मिलेगी। अब हेलोजन के अंदर भी उन्होंने अच्छे खासे इंटीग्रेटेड जो टेक्नोलॉजी उसका यूज़ किया है। इंटीग्रेटेड यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है और उसके अंदर आपको हेलोजन लाइट मिलती है। और नीचे देखो तो आपको BS6 norms के हिसाब से आपको रिफ्लेक्टर प्रॉपर मिलता है। और पीछे कुछ खास फंकी चीज़ें नहीं है, सिवाय मैं दूसरी बार बोल चुका हूँ कि मेरे को ये इंडिकेटर है वो काफ़ी फंकी लगते हैं इस बाइक के अंदर। मतलब इस सेगमेंट के अंदर इतने अच्छे खासे इंडिकेटर आपको डिज़ाइन वाइज मिल जाते हैं। तो ये सब बातें रियर की। रियर में कुछ खास है नहीं क्योंकि रियर में बाइक थोड़ी डिसेंट ही लगती है, कोई ज़्यादा काम इसमें नहीं किया गया है। हालांकि पूरी बाइक अगर आप पूरी बाइक को ही अगर देखें तो कुछ ज़्यादा खास काम इसमें आपको मिलता नहीं है, क्योंकि ये बाइक एक कंफर्ट ओरिएंटेड बाइक है। तो मेन जो फोकस रखा गया है वो कंफर्ट के अंदर ही रखा गया है। तो ये सब था Bajaj Platina H gear के बारे में। अब ये बाइक पैशन प्रो है उससे भी कम्पीट करती है। अब पैशन प्रो और इसमें क्या क्या आपको डिफरेंसेस है मोटा मोटी तो तौर पे वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात लुक्स के मामले में पैशन प्रो कई आगे इससे चली जाती है। फिर बात करते हैं फीचर्स में। फीचर्स में ज़रूर पैशन प्रो थोड़ी सी पीछे हट जाती है क्योंकि इसके अंदर आपको सेमी डिजिटल स्पीडोमीटर मिलता है जिसके अंदर आपको टाइम मिल जाता है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है, ट्रिप मीटर मिल जाता है। ट्रिप मीटर हालांकि पैशन प्रो पर भी मिलता है, बट मोटा मोटी रूप में फीचर्स के मामले में प्लेटिना पैशन प्रो से आगे चली जाती है। फिर दूसरी बात करते हैं प्राइस की। तो प्राइस वाइज जो पैशन प्रो है वो ज़रूर थोड़ी सी महंगी है प्लेटिना से, तो दूसरा प्राइसिंग का फैक्टर हो गया। और तीसरा फैक्टर में जैसे मैंने बताया था लुक्स था, लुक्स इसका भी अच्छा एनहांस हो सकता है, बट ये जो थोड़ा सा पोर्शन है इस कारण ये बाइक थोड़ी सी आपको गुड लुकिंग उसको आप नहीं बोल सकते हो। तो ये सब था Bajaj Platina H gear के बारे में। इस वीडियो के बारे में, इस बाइक के बारे में आपके क्या विचार है आप कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं। बाकी आप अगली वीडियो तक हेलमेट पहने, सीट बेल्ट पहने और रात को लो बीम पर चलिए। धन्यवाद।